दोस्तों सीधा जेल से मैं आप लोगों के बीच में आ रहा हूँ आपके बीच में आके बहुत अच्छा लग रहा है पचास दिन के बाद अभी अभी मैं मेरी पत्नी भगवंत मान साथ हम लोग कनौट प्लेस में हनुमान मंदिर में गये दे हनुमान जी का अशिरवाद लिया उनके दर्शन किये फिर शिप जी के मंदिर गए शनी जी महाराज के पास गए उनका सब का अशिरवाद लिया बजरंग बली की खूब कृपा है हमारे उपर हमारी पार्टी के उपर देशवासियों के उपर उनी की कृपा से आज अचानक मैं आप लोगों के बीच में हूने तो किसी को उमीद नी थी कि चुनाओ के बीच में मैं जेल से भार आ जाऊंगा लेकिन उपर बजरंग बली की गृपा है अनुवान जी की गृपा है हम लोगों के ऊपर और चमतकार हुआ और आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ दोस्तों हमारी आम आदमी पार्टी एक छोटी सी पार्टी है दो राज्यों के अंदर है अभी दस साल पुरानी पार्टी है हमारी पार्टी को कुचलने में खतम करने में प्रधानमंत्री जी ने कोई कसर नहीं छोड़ी एक साथ हमारी पार्टी के चार टॉप के नेता जेल भेज दिये एक साथ अर्विन केजरीवाप मनीज सिसोदिया संजे सिंग सतिंदर जैन बड़ी बड़ी पार्टीयों के अगर चार टॉप के नेता जेल चले जाएं पार्टी खतम हो जाती है आम आदमी पार्टी के चार टॉप के नेता इन्होंने जेल भेज दिये उन्होंने सोचा कि पार्टी खतम हो जाएगी लेकिन ये पार्टी निया ये एक सोच है जितना ये खतम करना चाते हैं उतना ये बढ़ती जाती है। ये क्रश करना चाते हैं प्रधान मंत्री जी आम आदमी पार्टी को। आदमी पार्टी की 10-15 मिनिट बात करते हैं। उनको कहते हैं कि आने वाले समय के अंदर आम आदमी पार्टी ही देश को भविश्य देने वाली है। वो खुद भी मानते हैं। इसलिए वो चाहते हैं कि आज ही आम आदमी पार्टी को गढ़ने से रोका जाए इनको कुछल दि वाली है आप अच्छे काम करो अप देश को भभिश्य दो आजापकी सरकार एक इंद्र के अंदर आप देश के लिए काम करोगे आम आपमी पार्टी को कोई पूछे गाई नहीं यह लेकिन आप कुछ काम नहीं करो और आम आदमी पार्टी को कुचल दो, ये जंतंत्र नहीं है, ये इस देश की जंता पंदनी चाहिए। इन्होंने आम आदमी पार्टी को कुचलने में कोई कसर नी छोड़ी, छोटे से लोग है हम लोग, छोटी सी पार्टी है। 75 साल के अंदर इस कदर किसी पार्टि को और उसके नेताओं को प्रताडित नहीं किया गया जिस तरह से प्रधानमंत्री मोदी जी ने आम आग inacradas मी प्रताडित करने की कोशिक किया मेरे को इन्होंने जेल भेज दिया प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं ने ब्रश्टाचार से लड़ रहा हूं देश के सबसे बड़े चोड उचक्के और डक्यतों को इन्होंने अपनी पार्टी में शामिल कर लिया जिन लोगों को दस दिन पहले मोधि जी कहते थे सतर हुजार करोड का इसने घोटाला कर दिया थोड़े दिन के बाद उसी आदमी को अपर्टी में शामिल करके किसी को आज़ यून देते हैं और उनके सारे परश्टाचार से लड़ रहा हूं मैं मोदी जी को कहना जाता हूँ ब्रश्टाचार से अगर लड़ाई लड़नी है तो केजरी वाल से सीखो प्रधान मंत्री जी ब्रश्टाचार के खिलाफ लड़ाई केजरी वाल ने लड़ी है 2015 में जब दिल्ली में हमारी सरकार बनी थी हमारे एक मंत्री का एक ओडियो मेरे पास किसी ने वाटसअप कर दिया उस ओडियो में मेरा मंत्री किसी तुकान वाले से पांच लाक रुपे मांग रहा था किसी मीडिया वाले को नहीं पता था विपक्ष को नहीं पता था अप लोगों को याद होगा मैंने अपने खुद मंत्री को CBI के हवाले कर दिया जेल बेज दिया था अपने मंत्री को ये होती है भ्रष्टाचार के खिलाफ बढ़ाई था पंजाब के अंदर मेरा एक मंत्री मेरा एक मंत्री भ्रष्टाचार में मिरे को पता चला कि वो पैसे मांग रहा है आए, वहांबे मान साहँ ने उसको किसी को भी विपक्ष को नहीं पता था, मीडिया को नहीं पता था, हम ने अपने मंत्री को उपा के जेल में वेज दिया है। तुम देश के सारे चोरू चुकते डगेतों को अपनी पार्टी में शामिल कर लो और केजरी वाल को जेन बेजदो और को और मैं बरस्टाचार के खिलाफ लड़ रहा हूं तो आप रश्टाचार के खिलाफ नहीं लड़ रहे हैं परदानमंत्री जी आप देश वासियों को बेवकूप मत समझो देश बच्चे बच्चे के जुबान के उपर हो रहा है कि सारे चोर चको को अपनी पार्टी में शामिल करके और एड़ी और सीबिया के सारे केस उनके रफाद रफा कर रहे हैं केजरी वाल को क्यों गिरफतार किया हूं केजरी वाल को गिरफतार करके उन्होंने एक मैसेज दिया है सारे देश को कि अगर मैं केजरी वाल को गिरफतार कर सकता हूं तो किसी को भी गिरफतार कर सकता हूं किसी कोई केस नहीं होगा कोई मामला नहीं होगा तब भी मैं तुमको गिरफतार कर सकता हूं एक बेहद खतरनाक मिशन चालू किया हुआ है पृधान मंत्री जी ने बहुत ही खतरना देश वासियों को यह समझने की अब जब मैं बोलने जा रहा हूं समझने की जरूरत है उस मिशन का नाम है वन नेशन वन लीडर देश के सारे नेताओं को खतम करना चाते हैं मोदी जी और इसको दो स्तर के उपर इस मिशन को चला रहे हैं जितने विपक्ष के नेताओं उनको जेल भेजेंगे और जितने बीजेपी के नेताओं उनको सब को निपता देंगे उनकी राजनीती खतम करते जाएंगे उनको सबको निपडाते जाएंगे विपक्ष के अंदर आज इनों ने मनीज सिसोधिया को जेल बेज दिया संजय सिंग को जेल बेज दिया सतंदर जैन को जेल बेज दिया केजरिवाल को जेल बेज दिया हिमन सुरेन को जेल बेज दिया मंता दीदी के कई मंत्रियों को जेल स्टैलिन के कई मंत्रियों को जेल बेज दिया के ररेला के में पीछे पड़े हैं अगर यह चुनाव पीछ जीत गए मेर से लिखवा लो एफिडेविट के उपर, थोड़े दिन के बाद मंता दीदी जेल में होगी, तेजसभी आदफ जेल में होगा, स्टैलिन साफ जेल के अंदर होगे, पिनरही विजेन जेल के अंदर होगे, उद्धव ठाकरी जेल के अंदर होगे, जितने ही विपक्ष के नेता हैं, ये सारे ज दो स्पाराइव शुवराज मंगए शुल्जानी ने उसको मुख्य मंतरी नियुए उसकी राजनीति खतम करते वसंद्रा राजी कि जोशी की राजनीति खतम करते डॉक्टर रमान सिंग की राजनीति खतम करती Extra अगर यह चुनाफ जीत गए मेर से लिखवालत दो महीने के अंदर उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बदन देंगे जोगी अधितनाथ की राजनीति खतम करेंगे उनको भी निप्टा देंगे यही तानाशाही है दोस्तों वन नेशन वन लीडर यह चाहते हैं एक ही तानाशाह इस देश के अंदर बचेगा एक ही तानाशाह इस देश के अंदर बचेगा हमारा देश बहुत महान है चार हजार पांच हजार साल पुराना हमारा देश है इसके पहले पिछले चार हजार साल में कई मौके आए जब इस देश के ओपर ताना शाहों ने कबजा करने की कोशिश की लेकिन हमारे देश के लोगों ने उन ताना शाहों का तख्ता उखाड के फेक दिया जब जब हमारे देश में ऐसा मौका आया कि ताना शाह ने हमारे देश के ओपर गबजा करने की कोशिश की इस देश की जंता ने उसका तख्ता उखाड के फेक दिया आज एक तानाशा इस देश से जनतंतर खतम करना चाता है आज एक तानाशा इस देश से लोकशाही खतम करना चाता है मेरी अकेले के करने से नहीं होगा 140 आज में आप लोगों से भीक मांगने के लिए आया हूँ 140 करोड लोगों से 140 करोड लोगों से भीक मांगने के लिए आया हूँ मेरे देश को बचा लो मेरे भारत वर्ष को बचा लो मेरे भारत वर्ष को बचा लो मेरे भारत वर्ष को मैं सुप्रीम कोर्ट का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ उन्होंने किस दिन दिये हैं एक एक दिन में 24 घंटे हैं मैं एक दिन में 24 में से 36 घंटे काम करूँगा पुरे देश बर में घुमूँगा इस ताना शाही को रोखने के लिए दोस्तों जितनी मेरे अंदर ताकत है मेरे सब कुछ कुर्बान है देश के लिए मेरे तन मन धन सब कुछ कुर्बान है मेरे देश के लिए मेरे खून का एक एक कत्रा मेरे देश के लिए मेरे शरीर का एक एक कत्रा मेरी जिंदगी का एक एक पल मेरे देश के लिए मेरे देश को गचाने के लिए मैं पूरे देश में जाओंगा दोस्ते अब एक बहुत महत्वपून बात करने जा रहा हूं उसको ध्यान से सुनना ये लोग इंडिया गठवंदन से पूछते हैं आपका प्रधान मंतरी कौन होगा मैं बीजेपी से पूछता हूँ आपका प्रधान मंतरी कौन होगा आप लोग सोच रहे होंगे केजरीवल क्या बात कर रहा है मोदी जी होगे नहीं मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को 75 साल के हो रहे हैं बीजेपी के अंदर मोदी जी ने 2014 में मोदी जी खुद ने रूल बनाया था कि बीजेपी के अंदर जो भी 75 साल का होगा उसको रिटायर कर दिया जाएगा सबसे पहले आडवानी जी को रिटायर किया गया उसके पहाद मोडली मरोर जोशी जी को रिटायर किया गया फिर सुमित्रा महाजन को रिटायर किया गया फिर यश्वन सिना को रिटायर किया गया अब मोडी जी अगले साल 17 सितंबर को रिटायर होने वाले हैं तो मैं बीजेपी से पूछना चाता हूँ तो आपका प्रदानमंत्री का दावेदार कौन है। दोस्तों अगले साल 17 सितंबर तक अगर इनकी सरकार बनी तो उसके भी आऊंगा मैं। तो मैं लोगों को देश के लोगों को अगा करना चाहता हूं। मोदी जी अपने लिए वोट नहीं मांग रहे। मोदी जी अमिच्छा को प्रदानमंत्री बनाने के लिए वोट मांग रहे। मैं पूछना चाहता हूं मोदी जी से और अमिच्छा जी से ये मोदी की गारंटी पूरी कौन करेगा। क्या अमिच्छा मोदी की गारंटी पूरी करेंगे। जब आप अगर जो जो वैसे तो मेरे को लगता मैं भी आउंगा उसके ओपर मुझे नहीं लगता इनकी सरकार बन रही है लेगिन जो जब बिजेपी को वोड देने जाएं वो यह सोच के जाना कि आप मोदी जी के नाम पे वोड नहीं दे रहें आप अमिच्छा के नाम पे वोड दे रहें अब एक खुश खबरी है आप लोगों के लिए अब एक खुश खबरी है सब को बता दे ना जो मैंने बाते कहीं है बड़ी सोच समझ के कहीं है वहां बैठके यही सोच रहा था 50 दिन से दोस्तों पूरे देश के मेरे को बाहर निकले हुए 20 घंटे हो गए इन 20 घंटों के अंदर भी मैंने रात भर मैं जन्ता से बात कर रहा था लोगों से फूम कर रहा था रात को आंधी आई दी पिछले 20 घंटे में मैंने जो बातचीत करी है कई बड़े बड़े एक्सपर्ट से बात की चुनाव विशलेशकों से बात की सिफरोजिस्क से बात की जन्ता से बात की फोन पे लोगों से मेरा अपना आकलन है कि चार जून के बाद इनकी सरकार नहीं बन रही है दोस्तों अगर मैं गलत हूं तो मेर को बताना हर्याना में की सीट कम हो रही है राजस्तान में कम हो रही है करनाटक में कम हो रही है दिली में कम हो रही है जिहार में कम हो रही है महराश्ट में कम हो रही है करनाटक में कम हो रही है बंगाल में कम हो रही है जारखंड में कम हो रही है बढ़ का रही है यूपी में कम हो रही है बढ़ का रही है बढ़ एक भी जगह इनकी सीटे नहीं बढ़ रही है मेरा अपना मानना और सट्टा बजार में भी माभव वच्व चल रहा है इनकी 220 से 230 के बीच में सीट आ रही है उससे जागा सीट नहीं नहीं बन रही है केंद्र में इंडिया गठवंदन की सरकार बन रही है आम आदमी पार्टी उस सरकार का हिस्सा होगी दिल्ली को पूर्ण रज्ज दिलाएंगे दिल्ली का LG लोगों का LG होगा दिल्ली का LG दिल्ली वालों का LG होगा गुजराथ से आया हुआ अभी दिल्ली के लोगों का LG होगा दिल्ली के लोगों का विकास हो एक और पॉइंट है जब मैं जेल के अंदर था तो कुछ लोगों ने यह मुद्दा उठाया केजरिवाल सी एंपद से इस्तीफा क्यों नहीं देता हूं दोस्तों केजरिवाल को कभी किसी पद का लालच नहीं हुआ मैं अब मंत्री मुख्य मंत्री प्रधान मंत्री ये सब बनने नहीं आया है इंकम टैक्स में कमिशनर की नौकरी करता था कमिशनर की नौकरी छोड़के दिल्ली की जुगियों के अंदर एक नी दो नी तीन नी दस साल तक मैंने दिल्ली की जुबियों के अंदर कांग किया है सुंदर नगरी और नंगरी जुबियों के इंकम टैक्स कमिशनर की नौकरी छोड़ के जब मेरे को दिल्ली की जन्ता ने पहली बार सीम बनाया असूलों के उपर 49 दिन के अंदर CM पत से इस्तीफा दे दिया था एक चप्रासी की नौकरी कोई नी छोड़ता CM बनने के लिए लोग अपना दाया हाथ कटाने के लिए तयार होते हैं मैंने खुद से अपने आप CM की कुर्सी को लाथ मार दी थी 49 दिन के अंदर मेरे लिए CM पत इंपोर्टन नहीं है आज मैंने CM पत से इस्तीफा क्यों नहीं दिया जेल जाने के बाद दोस्तों पिछले 75 साल में भारत वर्ष में इतने राज्यों के चुना हुए इतने राज्यों के चुना हुए दिल्ली के अंदर सबसे एतिहासिक बहुमत से आम आदमी पार्टी जीती 55-56 परसेंट वोड एक बार 67 सीट एक बार 62 सीट इतने भारी बहुमत से आज तक कोई राज्यों की सरकार 75 साल में नहीं जीती इतने भारी बहुमत से जीतने के बावजूद जूटा केस अब उनको पता है वो हमें हरा नहीं सकते दिल्ली के अंदर उन्हें पता अगले 20 साल तक दिल्ली में आम आदमी पार्टी को कोई नहीं अरा सकता तो उन्होंने एक शड्यंत्र रचा राजनेतिक शड्यंत्र रचा केजरिवाल को जूटे केस में जेल भेज दो केजरिवाल को इस्तीफा देना पड़ेगा केजरिवाल की सरकार गिर जाए उन्हाने ये शड्यंत्र रचा मैंने कम मैं भी इस्तीफा नहीं दुनगा तुम अगर तुम अगर जनतंत्र को जेल में कैद करोगे तो जनतंत्र जेल से चला के दिखाएंगे दों सरकार भी जेल से चला के दिखाएंगे कता इस्तीफा तुम्हारे ट्रैप्ट में फसने वाले नहीं है यह अगर हेमन सुरेन साब को भी इस्तीफा नहीं देना चाहिए था जेल से सरकार चलानी चाहिए अगर हमने स्तीफा दे दिया यह तो बड़ा अच्छा इनके लिए है जिस राज्य के अंदर ये चुनाव हा रहेंगे उसके मुख्यमंतरी को पकड़ की जेल में डाल दो सरकार गिरा दो को किसी पद्र का हिए सी Am की कुर्सी देश की नाम कुरुबान हो मुझे पदा चला क्यूow गाथ मेरे जेल जाने से बहुत लोग भावो खासकर मेरी मां बहने महिलगे बहुत रो कई उन्हें बहुत मन्दते मांगी, मैं सब का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूं, जिन लोगों ने अपनी दुआएं भेजी हैं, पूरी दुनिया भर से करोडों लोगों ने दुआएं भेजी, उनी के आशिरवात का कमाल है, कि आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ, देश खूब तरक्की करें, फले भूले, आप सब लोग खूब खुश रहें, ऐसी मेरी प्रभू से इच्छा है, भारत मता की!